बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ टेस्टी क्रिस्पी donuts. तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने तीन से चार आलू ले लेने हैं, उसको बॉईल कर लेना है नमक और काली मिर्च डाल के। ये आपकी मर्ज़ी है आपने कुछ डालना है कि नहीं, पर इसको बॉईल कर लेना है और फिर इसको बॉईल करने के बाद अच्छी तरह से इसको मैश कर लेना है। आलू हमारे अच्छी तरह से मैश हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे chicken, जिसको हमने बॉईल कर लिया नमक और काली मिर्च डाल के, और इसको फिर रेशे कर लिए हैं। अब हम इसके अंदर ये ऐड करेंगे। साथ एक फुल बारीक कटी हुई प्याज लेंगे, तीन से चार हरी मिर्चें ऐड करेंगे, ये भी बारीक चॉप हुई हुई हैं। साथ ये थोड़ी सी हरी प्याज ऐड करेंगे हम इसके अंदर, और इसके बाद थोड़ा सा सब्ज़ धनिया ऐड करेंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। हाफ़ टी स्पून इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे, क्योंकि हमने chicken और आलू में भी नमक ऐड किया हुआ है। वन टीस्पून हम इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, half teaspoon black pepper, one teaspoon ज़ीरा powder, half teaspoon chilli flakes यानी धड़ा मिर्च ऐड करेंगे, और साथ इसके अंदर हम वन टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, सूखा धनिया पाउडर ऐड करेंगे, और साथ हाफ़ टी स्पून चिकन पाउडर ऑप्शनल है, डालना है तो डाल लीजिए, ये भी डाल देंगे, इससे टेस्ट अच्छा हो जाता है। इसके बाद इसको अच्छी तरह से हम कर लेंगे मिक्स। लीजिए मिक्सचर अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको शेप देंगे donuts की। इस तरह से आपने इसका बॉल बना लेना है और इसको प्रेस कर देना है थोड़ा सा गोल सी शेप में। साइडें गोल होनी चाहिए और सेंटर से बिल्कुल इस तरह से हाथ की मदद से या किसी चीज़ की मदद से भी होल कर लीजिए। और ये देखिए कितनी ज़बरदस्त ही हमारी donut की शेप तैयार हो चुकी है। इसी तरह से आप सारे donuts रेडी कर लीजिए। साथ हमने लिया है एग, इसको बीट कर लिया है और साथ ये ब्रेड क्रम्स हैं। अब ये लगा के हम अपने ज़बरदस्त से क्रिस्पी donuts रेडी करते हैं। सबसे पहले donut को हमने एग में डिप करना है। एग में फुल डिप करके फिर हमने इसको निकालना है और एग ऊपर से मतलब यूँ ऊपर रखना ताकि एग ज़रा उतर जाए। फिर इसके बाद हमने इसको ब्रेड क्रम्स में रखना है और अच्छे खासे तरीके से हमने इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगा लेना और हाथ की मदद से प्रेस कर देना है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से ऊपर ब्रेड क्रम्स लग चुके हैं। इसी तरह से हम सबके साथ करेंगे और अपने donuts रेडी कर लेंगे। आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं बिल्कुल इसी तरह। देखिए जब आपने खाना हो इस तरह से निकालें, इसको फ्राई करें और इन्जॉय करें। ये हमारे donuts फ्राई हो रहे हैं। इसको लाइट सा बिल्कुल हल्की आग के ऊपर इसको आपने कलर देना है। फिर जब लाइट सा गोल्डन कलर आ जाए तो आपने इसकी साइड्स चेंज कर देनी है। ये बिल्कुल लो फ्लेम है, तेज़ फ्लेम के ऊपर इसको ज़्यादा आपने नहीं करना, नहीं तो ये जल जाएंगे। कितने खूबसूरत से माशाल्लाह हमारे donuts रेडी हो चुकी हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करें और फिर बताएं ये कैसे बने थे। अगर आपका आलू का मिक्सचर पतला हो जाए तो आप उसके अंदर ब्रेड क्रम्स, मैदा या कॉर्नफ्लोर, इन तीनों में से कुछ भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।